हेलो दोस्तों, नमस्कार। Devyam IAS टीम की तरफ से मेरा नाम है Akash Srivastava. तारीख है आज 20 सितंबर 2022 और हम बात कर रहे हैं The Hindu के daily Editorial Analysis को आसान भाषा में समझने की। इसका फ्री pdf और दूसरे वैल्यू एडेड मटेरियल आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे क्वालिटी कंटेंट हम आप तक लाते रहें। आज The Hindu के चार एडिटोरियल आर्टिकल डिस्कस किए जाएंगे। आज का जो पहला आर्टिकल है वो रहेगा the best of four, then we will discuss knowing the killer, उसके बाद बात होगी the hijab case and the essential practices doctrine, and in the last we will discuss it is the people of Pakistan who are suffering. One by one चारों एडिटोरियल आर्टिकल के क्रक्स को आसान भाषा में समझने का प्रयास करते हैं। आज का जो पहला आर्टिकल है वो है द बेस्ट ऑफ फोर, चार में से सर्वश्रेष्ठ। Punia confirmed his superstar status in Indian wrestling with his fourth medal. Punia ने अपने चौथे पदक के साथ भारतीय कुश्ती में अपने सुपरस्टार का दर्जा पक्का किया। फिर से मैं क्लियर कर देता हूँ, जो भी हिंदी अनुवाद है उसके लिए गूगल ट्रांसलेशन का इस्तेमाल किया जा रहा है। ऐसे में शब्दार्थ और भावार्थ की भिन्नता को कमेंट बॉक्स में जरूर इंगित कीजिएगा। आर्टिकल में बात हो रही है अभी हाल में संपन्न हुए विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में, जिसमें बजरंग पुनिया ने अपना चौथा पदक जीत लिया है, जो कि कांस्य पदक था। ये पैंसठ किलो वर्ग ग्राम में ये पदक जीतते हैं। विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में इनका पहला पदक 2013 में आता है, जो कि कांस्य रहता है। इसके बाद दूसरा पदक में पांच साल का अंतर लगता है, जो पैंसठ किलो वर्ग ग्राम में इनको सिल्वर मिलता है। और उसके बाद 2019 में फिर से ये ब्रॉन्ज काबिज करते हैं और अभी पुनः 2022 में फिर से ब्रॉन्ज के साथ ये विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में चार पदक जीतने वाले एकमात्र भारतीय बन जाते हैं। विश्व कुश्ती चैंपियनशिप की अगर हम बात करते हैं तो 1961 में पहला पदक उदय चंद जी को मिलता है और उसके बाद से कोई भी भारतीय नहीं ऐसा रहता है जो कि दो मेडल इस प्रतियोगिता में जीतता है। अपवाद में बजरंग पुनिया जी के नाम को छोड़ दिया जाए तो दूसरा एक नाम विनेश फोगट जी का जुड़ जाता है। आगे आर्टिकल में ये बात कही गई है कि बजरंग पुनिया जी को अपनी परफॉर्मेंस की कंटिन्यूटी को लगातार बरकरार रखना होगा। जो ऊर्जा इनको इस जीत से मिली है उस ऊर्जा का इस्तेमाल अगले साल होने वाले एशियन गेम और 2024 में होने वाले ओलंपिक में अपने प्रदर्शन को वहां पर और ज्यादा पुख्ता करना होगा, जिससे कि दोनों ही कैटेगरी में सर्वश्रेष्ठ गोल्ड को साधा जा सके। नेक्स्ट आर्टिकल के अब हम बात करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल है नोइंग द किलर, हत्यारे को जानना। Supreme Court has done well to seek norms to present mitigating factors for death. Supreme Court ने मृत्युदंड के लिए शमन कारकों को प्रस्तुत करने के लिए मानदंड की तलाश करने का अच्छा काम किया है।
सुप्रीम कोर्ट द्वारा ये नॉर्म लेड है कि जब भी मृत्यु दंड की बात होगी तो हमेशा वो रेयरेस्ट ऑफ द रेयर मामलों में ही ऐसा होगा। जब बिल्कुल इस बात के लिए पुख्ता हो जाता है कि अब कोई भी दूसरा विकल्प नहीं बचा है सजा के तौर पर, तभी ऐसे दंड दिए जाएंगे और वो भी रेयरेस्ट ऑफ द रेयर मामले में। हालांकि इस बात को भी क्लियर किया गया है कि जो रेयरेस्ट ऑफ रेयर मामले में सिर्फ जो नेचर ऑफ ऑफेंसेस होते हैं, किस प्रकार का जो अपराध है, सिर्फ उसको ही ध्यान में नहीं रखा जाएगा, बल्कि इसके अलावा जो अपराधी है उसका सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड, उसका जो मेंटल स्टेटस है, अन्य जो दूसरे भी उसके कारक संभव हो सकते हैं, सभी को ध्यान में रखते हुए जब यह सुनिश्चित हो जाए कि अब उसके सुधार की कोई भी गुंजाइश नहीं बची है तथा सजा के तौर पर अंतिम विकल्प के तौर रूप में सिर्फ और सिर्फ मृत्यु दंड ही एकमात्र विकल्प बचा है, तब ही जाकर मृत्यु दंड की सजा का प्रावधान दिया जाएगा। अब यह भी बात कही जा रही है कि सामान्यतः उसी दिन जब सजा सुना दी जाती है तब जो प्रतिभागी पक्ष होता है, एक तरफ जो अभियोगी पक्ष होता है, एक तरफ अभियोजन पक्ष होता है, दोनों का ही ये प्रयास होता है कि जो कोर्ट का फैसला आता है उस पर अपने अपनी बातों को रखा जा सके। जो अभियोगी पक्ष होता है उनका प्रयास होता है कि सज़ा कम हो सके, अभियोजन पक्ष का प्रयास होता है सज़ा को बढ़ाया जा सके। ऐसे में अभी हाल में सुप्रीम कोर्ट के तीन जज के बेंच के द्वारा कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पर यह मामला रेफर कर दिया जाता है कि जिस पर एक मानदंड बनाया जा सके जिससे कि जो अपराधी होता है उसकी जब सजा देने की बात आती है, विशेष तौर पर मृत्युदंड की जब बात होती है, तो थोड़े से और मानवीय पहलू को खंगाला जा सके और जो सजा है उस पर किस तरीके से जो rarest of the rare category है इसको और ज़्यादा फ्लेक्सिबल अथवा और ज़्यादा क्लेरिफाई करने के लिए कुछ मानदंड बनाया जा सके। क्योंकि व्यवहार में जब मुकदमे की जो सजा का हिस्सा होता है अदालत द्वारा दोष सिद्ध करने के बाद होता है, पहले दोष सिद्ध हो जाता है, उसके बाद सजा दी जाती है, और जब सजा का जब फैसला आ जाता है तब व्यवहार में एक ही दिन का अमूमन समय दिया जाता है जिसमें जब दोषी होता है वो जो भी परिस्थितियां होती हैं उनको कम करने का प्रयास करता है, और जो अभियोजन पक्ष होता है उनके द्वारा प्रयास होता है जो परिस्थिति को किस तरीके से बढ़ाया जा सके। और जो कोर्ट होता है, चूंकि एक दिन का समय होता है ज़्यादा और उसमें भी कई सारे मामले होते हैं, तो जो तर्क सुनने का जो समय रहता है वो काफ़ी सीमित रह जाता है। ऐसे में अभी जो ये बेंच द्वारा इसको रिफर किया गया कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को, उसमें उसके पीछे की जो सोच है वो ये है कि कोर्ट द्वारा कई बार जो जेल अथॉरिटी है उनका भी संज्ञान लेना चाहिए, जो प्रोबेशन ऑफिसर्स हैं और दूसरे भी जो स्टेक होल्डर हैं जो अपराधी से संबंधित होते हैं, इवन साइकोलॉजिस्ट की भी मदद लिया जा सकता है उसके मेंटल कंडीशन, थॉट प्रोसेस को समझने के लिए।
कोर्ट द्वारा कई बार अथॉरिटी है उनका लेना चाहिए। ऑफिसर्स हैं मेंटल करने के लिए और
और किस तरीके से भी अगर ज़रा से भी गुंजाइश बची है कि उसका सुधार किया जा सकता है तो निश्चित तौर पर मृत्यु दंड को टालने का प्रयास करना चाहिए।
तरीके जा सकता है। मृत्युदंड का प्रयास करना चाहिए।
आगे बेंच द्वारा यह भी सवाल उठाया गया कि वो कौन सा आखिर स्टेज होना चाहिए मुकदमे का जब ये सारे कंडीशंस को जज के सामने रखना चाहिए कि जो अपराधी है उसका सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन कैसा है, उसकी मेंटल स्टेटस कैसा है, डिफरेंट अथॉरिटीज़ द्वारा जो भी रिपोर्ट तैयार की गई है, इंक्लूडिंग जो डॉक्टर्स हो गए, जेल अथॉरिटीज़ हो गया, उनका क्या विचार है, जितने भी स्टेक होल्डर हैं।
आगे उठाया गया कि कौन सा आखिर का जब ये कंडीशंस क्या विचार है?
तो बेसिकली ये सारे रिपोर्ट मुकदमे के किस स्टेज पर आखिर पेश होने चाहिए, इसकी भी बात कही गई है।
ये सारे रिपोर्ट कही गई है और
और चाहे कितना भी दुर्दीय जो अपराध है वो चाहे जितना भी हो जाए, किंतु जो अपराधी होता है उसकी बातों को सुनने का जो अवसर है उसको अधिकतम प्रदान करना चाहिए।
फिर भी जो अपराध है कितना भी हो जाए, किंतु ही होता है सुनने का अवसर उत्तम प्रदान करना चाहिए।
क्योंकि अभी आज की अगर हम बात करें, प्रोग्रेसिव वर्ल्ड की बात करें, दुनिया के बहुत सारे देशों में मृत्युदंड की सज़ा समाप्त हो चुकी है। इवन जहां पर लागू है वहां पर भी प्रयास यही होता है कि इसको लगातार कम से कम दिया जाए।
होता है कि लगातार दिया जाए।
भारत में भी ऐसा ही प्रयास होता है।
प्रयास होता है
निश्चित तौर में ऐसे में जो संवैधानिक पीठ बैठेगी और यदि वो नई गाइडलाइन लेकर आती है जिससे कि कुछ पारदर्शिता बन जाए, निश्चितता बन जाए, तो ये एक सराहनीय कदम होगा।
बैठेगी बन कदम होगा और
और कोर्ट के आगे बहुत सारे प्रश्न ज़रूर खड़े हैं, किंतु उन सभी का तार्किक जवाब जो संवैधानिक बेंच है उसके द्वारा ढूंढा जाएगा और निश्चित तौर पर जो मानवीय पक्ष हैं उनका सम्मान करना उसकी जिम्मेदारी कोर्ट की ही रहेगी।
खड़े हैं तार्किक जवाब ढूंढा जाएगा और मान करना ही रहे।
नेक्स्ट आर्टिकल में अब हम बात करते हैं the hijab case and the essential practices doctrine, हिजाब मामला और आवश्यक प्रथाओं का सिद्धांत।
बात करते हैं essential doctrine प्रथाओं सिद्धांत।
अभी हिजाब मामला जो कर्नाटका में काफ़ी ज़्यादा तूल पकड़ लिया था और उस पर कर्नाटका हाईकोर्ट द्वारा फैसला सुनाया जाता है, जहां पर जो राज्य सरकार है जो ड्रेस कोड में हिजाब को बैन करने की बात कहती है, अथवा हिजाब हिजाब के प्रयोग को ड्रेस कोड जो स्कूल में लागू होते हैं वहाँ पर हिजाब का प्रयोग नहीं रहता है और जो बहुत से बालिकाएँ रहती हैं कुछ कोर्ट का सहारा ले लेती हैं, जब उनको स्कूल में चूँकि वो हिजाब उतारने से उनका इनकार हो जाता है और ऐसे में स्कूल अथॉरिटीज़ द्वारा उनको प्रवेश वर्जित कर दिया जाता है, मामला कोर्ट में पहुँचता है और हाई कोर्ट अपना फैसला सुना देता है।
प्रयोग वहाँ पर प्रयोग नहीं रहता है और बहुत रहती ले लेती हैं। स्कूल में अथॉरिटी द्वारा पहुँचता है और फैसला सुना देता है।
अब आर्टिकल में ये बात करेगी, कही जा रही है कि जो कर्नाटका हाई कोर्ट अपना फैसला हिजाब प्रकरण पर सुनाया है, उसके विरुद्ध में जो कुछ बच्चे जो सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, कुछ पिटिशनर जो सुप्रीम कोर्ट में चले जाते हैं, अब चूँकि मामला सुप्रीम कोर्ट में है, ऐसे में अब इस पर निर्धारण सुप्रीम कोर्ट करेगा और कर्नाटका हाई कोर्ट का जो फैसला था, क्या वो सही था, क्या उसको अपहेल्ड किया जाएगा, अथवा उस फैसले में कुछ त्रुटियाँ थीं और त्रुटियों के सुधार आवश्यक है, ये देखना दिलचस्प होगा कि सुप्रीम कोर्ट इस पर अपनी क्या राय प्रस्तुत करता है।
बात सुनाया है। विरुद्ध में कुछ बच्चे जाते हैं मामला कोर्ट में है, ऐसे में निर्धारण कोर्ट करेगा। फैसले में आवश्यक है।
हालाँकि आर्टिकल में ये बात कही गई है कि ऐसे मामलों में सिर्फ लीगल एनालिसिस आवश्यक नहीं होती, बल्कि जो थियोलॉजिकल स्टडी होती है, जो धार्मिक ज्ञान, धार्मिक अध्ययन होता है, वो भी इक्वली उतना ही इंपॉर्टेंट होता है कि जो लीगल नॉलेज है वो कितना है।
गई है कि ऐसे मामलों में सिर्फ़ नहीं होती, बल्कि लीगल नॉलेज है वो कितना है।
अब नेक्स्ट इसमें ये बात कही जा रही है कि जो कर्नाटका हाई कोर्ट जो अपना फैसला सुनाता है तो बेसिकली वो तीन मुख्य बातें करता है।
सुनाता है वो
पहली बात कि जो हिजाब है वो इस्लाम का इसेंशियल पार्ट नहीं है, इससे जो right to freedom of religion की बात कही जाती है उसका वायलेशन नहीं होता।
पहली बात एसेंशियल पार्ट नहीं है। इससे जो right
दूसरी बात कर्नाटका हाई कोर्ट द्वारा यह भी कही गई थी कि कोई भी ऐसा right to freedom of expression या प्राइवेसी जब क्लासरूम की बात आती है तब वहां पर अलग से उसकी बात नहीं होती है, जिससे कि जो उनका राइट की बच्चों की बात हो रही थी उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि क्लासरूम एक सार्वजनिक क्षेत्र में आ जाता है, इसलिए वहां पर इन चीज़ों से अफेक्ट नहीं जाएगा।
दूसरी बात कही कोई भी ऐसा प्राइवेट से उसकी बात नहीं होती है, जिससे कि जो की बात हो रही थी सार्वजनिक इसलिए वहाँ पर इन चीज़ों से
और इसके बाद तीसरी बात जो कर्नाटका हाई कोर्ट द्वारा कही गई थी उसमें यह भी बात कही गई थी कि जो ये फैसला है वो सीधे-सीधे जो गवर्नमेंट है, जो सरकार है, गवर्नमेंट ऑर्डर से ये फैसला आ रहा है और ये एक यूनिफॉर्म ड्रेस कोड की बात करता है, सभी बच्चों के लिए ड्रेस कोड की बात करता है, यहाँ पर किसी धर्म विशेष की बात नहीं हो रही है।
नहीं जाएगा। बात कही गई थी सीधे सीधे नहीं हो ऐसे में
ऐसे में किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन, चाहे वो डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली हो, जो मुस्लिम स्टूडेंट है उनके विरुद्ध नहीं हो रहा है, ऐसे में हिजाब को लागू नहीं किया जा सकता है।
डिस्क्रिमिनेशन हिजाब को
अब चूँकि सुप्रीम कोर्ट के सामने भी ये सारे सवाल प्रस्तुत होंगे, अब देखना है कि सुप्रीम कोर्ट इनके जवाब कैसे देखता है, क्योंकि अगर कहीं पे भी त्रुटि मिलती है तो इसका सीधा असर होगा जो कर्नाटका हाई कोर्ट का फैसला आता है उसको बदलना पड़ेगा, और यदि सुप्रीम कोर्ट द्वारा कर्नाटका हाई कोर्ट के फैसले में त्रुटि नहीं मिलती है तो निश्चित तौर पर जो हाई कोर्ट का फैसला है उसको रिजर्व, जो रिजर्व है वो नहीं किया जाएगा।
क्योंकि अगर और यदि का फैसला किया जाएगा।
अब आगे चूँकि आर्टिकल में इस बात को कहा जा रहा है कि जो हाई कोर्ट था उसके द्वारा कभी भी प्रॉपर एनालिसिस नहीं किया गया, क्योंकि हाई कोर्ट इस बात को मान लिया था कि जो क्लासरूम होते हैं वो क्वालिफाइड पब्लिक स्पेसेस होते हैं, जहाँ पर जो व्यक्तिगत जो राइट होते हैं, व्यक्तिगत अधिकार होते हैं, उनको गिव अवे, उनको व्यक्तिगत अधिकारों को एक तरफ रख देना होता है, जिससे कि जो एक जनरल डिसिप्लिन है और एक डेकोरम है उसका निर्धारण किया जा सके।
अब आगे कहा जा रहा है हाईकोर्ट था द्वारा किया गया, क्योंकि हाईकोर्ट इस बात को मान लिया था कि क्लासरूम होते हैं क्वालिफाइड पब्लिक स्पेसेस होते हैं, जहाँ जो व्यक्तिगत जो राइट अधिकार होते हैं उनको गिव अवे, उनको अधिकारों को एक तरफ जिससे कि जो एक जनरल डिसिप्लिन है, डेकोरम है, निर्धारण किया जा सके।
बेसिकली जो क्लासरूम है वो एक सार्वजनिक पटल होता है, वहाँ पर कोई भी व्यक्तिगत अधिकारों की बात नहीं की जाएगी।
बेसिकली क्लासरूम है
क्लासरूम में सीखने की बात कही जाती है, वहाँ पर किसी भी तरीके से कोई भी धार्मिक बातों का कोई स्थान नहीं है।
इसमें बात कही जाती है तरीके से कोई भी धार्मिक का स्थान नहीं है।
ऐसे में कर्नाटका हाईकोर्ट हजाब को, हिजाब को लागू करने के फैसले से बचती है और बेसिकली जो राज्य सरकार द्वारा जो फैसला था, जो नए ड्रेस कोड की बातें लागू की गई थी, कर्नाटका हाई कोर्ट उसी बात को आगे बढ़ा देती है।
ऐसे में कोर्ट हजाब हिजाब को लागू करने फैसले सरकार द्वारा फैसला है।
अब चूँकि आर्टिकल में बोहरा समुदाय की बात को आगे कही गई है, जब बॉम्बे हाई कोर्ट द्वारा उन्नीस सौ बासठ की यह बात है, बॉम्बे हाई कोर्ट के कानून को न्याय सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था, जो कि दाऊदी बोहरा समुदाय द्वारा किए गए बहिष्कारों को प्रतिबंधित करता है।
आर्टिकल में गई है जो ये बात है, हाई कोर्ट कर दिया था समुदाय द्वारा बहिष्कारों को
जब उसने कहा कि बहिष्कृत करने की शक्ति विश्वास का एक आवश्यक पहलू है और सामाजिक कल्याण के उद्देश्य से कोई भी उपाय अपने अस्तित्व से धर्म में सुधार नहीं कर सकता है।
करने की शक्ति विश्वास आवश्यक पहलू कोई भी उपाय अस्तित्व से में सुधार नहीं कर सकता है।
अब इसके बाद आगे ये भी बात कही जा रही है
अब के बाद जा रही है
कि संविधान में बाबा साहेब अंबेडकर द्वारा जो संविधान सभा रहती है उसमें इस बात को कहा गया था कि जो भारत की अगर हम बात करते हैं तो हमारे यहाँ पर जो धर्म है, धर्म के प्रति जो विश्वास है वो इतना गहरा है कि वो जो जीवन के सभी पहलुओं को, जब बच्चे का जन्म होता है और जब व्यक्ति की मृत्यु होती है, सारे डायमेंशन के पहलुओं को धर्म कवर करता है।
संविधान में अंबेडकर द्वारा कहा गया था, बात गहरा है कि पहलुओं को जब जन्म होता है और होती है, सारे डायमेंशन
धर्म इतना ज़्यादा गहराई से हमारे समाज में अंतर्गुंथित है।
धर्म समाज में अंतर्गुंथित है, किंतु ने इस बात पर ध्यान दिया था
किंतु अंबेडकर साहब ने इस बात पर भी ध्यान दिया था कि धार्मिक मामलों को जो सेक्युलर मामले होते हैं उनसे अलग करना चाहिए।
मामलों को जो सेक्युलर मामले
हर जगह पर धार्मिक बातें लागू नहीं कर सक की जा सकती हैं।
हर जगह पर धार्मिक बातें नहीं जा सकती।
उनका यह भी तर्क था कि जो राज्य है उसको इस बात के लिए अलाउ करना होगा अथवा अलाउ करना चाहिए कि जब धर्म के मैटर की बात आती है, जब धार्मिक मैटर्स की बात आती है तो उसमें राज्य हस्तक्षेप कर सकता है।
उनका ये भी राज्य है उसको बात करना होना चाहिए कि जब धर्म जब धार्मिक राज्य हस्तक्षेप सकता है, किंतु
किंतु जब वो पूर्णतः धार्मिक मैटर होगा, वहाँ पर राज्य को अमूमन हस्तक्षेप करने से बचना चाहिए।
धार्मिक मैटर होगा वहाँ पर बचना चाहिए।
इस बात को फिर से समझते हैं।
समझते हैं, जब राज्य
जब राज्य, जब धार्मिक मैटर की बात आती है, कोई ऐसा मैटर जहाँ पर धार्मिक एंगल होता है, तो वहाँ पर सामाजिक सौहार्द को बनाए रखने के लिए राज्य हस्तक्षेप कर सकता है।
होता है,
किंतु जब वो पूर्णतः धार्मिक मैटर हो अथवा ऐसा मैटर जहाँ पर हस्तक्षेप की कोई गुंजाइश नहीं बचती हो, ऐसे में राज्य को अमूमन हस्तक्षेप से बचना चाहिए।
किंतु जब वो धार्मिक मैटर हो नहीं बचती हो,
अब इसमें सुप्रीम कोर्ट की बात आती है, शिहुर मठ उन्नीस सौ चौवन में, जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट इस बात को आगे बढ़ाता है कि जो इसेंशियल कंपोनेंट ऑफ रिलीजन, उसमें क्या बातें उसको निर्धारित करेंगे कि किसी भी धर्म के कुछ पैरामीटर होंगे कि हाँ ये अमुक, ये मान लीजिए अमुक धर्म एक है, उसके इसेंशियल अथवा कुछ इसेंशियल कंपोनेंट होगा वो किसी धर्म के लिए वन टू थ्री ये इसेंशियल कंपोनेंट इस धर्म के हैं, इनसे कोई छेड़खानी नहीं किया जा सकता।
अब इसमें सुप्रीम कोर्ट बात आती है, शिहुर मठ चौवन में बात बढ़ाता है कि ऑफ रिलीजन उसमें क्या बात निर्धारित करेंगे किसी भी धर्म के एक है धर्म के लिए नहीं किया जा सकता,
कोई धर्म दूसरा है उसके लिए ए बी सी ये कंपोनेंट हो गए। तो बेसिकली कैसे वो इसेंशियल कंपोनेंट का निर्धारण होगा, शिहुर मठ केस उन्नीस सौ चौवन में सुप्रीम कोर्ट इस बात को डिफाइन भी करता है।
कंपोनेंट हो गए। तो बेसिकली ये चौवन भी करता है।
आगे शबरीमाला केस का जिक्र किया गया है, जहां पर महिलाओं के प्रवेश, प्रवेश पर प्रतिबंध से संबंधित मामले में न्यायमूर्ति डीवाई चंद्रचूड़ ने ऐसा ही एक सिद्धांत प्रस्तावित किया था, जिसमें बहिष्कार विरोधी सिद्धांत इसको कह सकते हैं।
आगे शबरीमाला जहाँ पर महिलाओं के प्रवेश पर प्रतिबंध मामले में चंद्रचूड़ ने कार सिद्धांत
इसके आवेदन के लिए न्यायालय को यह मानने की आवश्यकता होगी कि धार्मिक समूह द्वारा दावा किया गया अभ्यास वास्तव में अपने विश्वास के समर्थकों के लिए आवश्यक है, लेकिन इस तरह के ग्राउंडिंग की परवाह किए बिना संविधान इस प्रथा को सुरक्षा प्रदान नहीं करेगा यदि यह जाति, लिंग अथवा अन्य भेदभावपूर्ण मानदंडों के आधार पर लोगों को बाहर करता है अथवा लोगों से भेदभाव करता है।
समूह द्वारा दावा किया के लिए आवश्यक है, लेकिन किए बिना सुरक्षा प्रदान नहीं करेगा यदि यह जाति, लिंग अथवा अन्य के आधार पर लोगों को बाहर भेदभाव करता है।
आगे सबरीमाला केस में ही justice chandrachud इस बात पर जोर देते हैं कि बहिष्कार विरोधी सिद्धांत अपने स्वयं के धार्मिक सिद्धांत और सिद्धांतों को निर्धारित करने के लिए एक धर्म की क्षमता के लिए उचित सम्मान की अनुमति देता है।
सबरीमाला केस में ही बहिष्कार करने के लिए क्षमता अनुमति देता है।
साथ ही बहिष्कार विरोधी सिद्धांत यह मानता है कि जहां एक धार्मिक अभ्यास व्यक्तियों के बहिष्कार का कारण बनता है तो उनकी गरिमा को बाधित भी करता है या बुनियादी वस्तुओं तक उनकी पहुंच को बाधित करता है।
साथ ही मानता है अभ्यास बनता है, गरिमा बाधित करता है।
धर्म की स्वतंत्रता को उदार संविधान के अति धनुषाकार मूल्यों को रास्ता देना चाहिए।
धर्म की स्वतंत्रता संविधान के अति रास्ता देना चाहिए।
अर्थात धर्म की स्वतंत्रता का सम्मान निश्चित तौर पर करना चाहिए, किंतु यदि कुछ ऐसे तत्व धर्म में हैं जिससे किसी भी तरीके का अगर कोई भी व्यक्ति के अधिकारों का हनन होता है अथवा कुछ भेदभाव दिखता है तो ऐसे में वहाँ पर संविधान द्वारा प्रदत्त रोशनी में धर्म के रास्ते को आगे खोजना चाहिए।
अर्थात धर्म की स्वतंत्रता करना चाहिए, किंतु यदि जिससे किसी भी तरीके का अगर है अथवा भेदभाव दिखता है, ऐसे संविधान द्वारा प्रदत्त रोशनी में के रास्ते को खोजना चाहिए।
अब आगे आर्टिकल में यह भी बात कही जा रही है कि ऐसे जब मामले आते हैं जहाँ पर आस्था की बात आती है तो निश्चित तौर पर सिर्फ और सिर्फ कानूनी तौर पर एक्सपर्ट होने से मामले कभी भी सुलझ नहीं सकते।
अब आगे ये भी बात कही जा रही है, मामले आते हैं जहाँ पर आस्था की बात आती है, निश्चित तौर पर और सिर्फ कानूनी तौर पर एक्सपर्ट होने से कभी भी सुलझ नहीं सकते।
ऐसे मामले को सुलझाने के लिए जो धर्म है उसका भी एक्सपर्ट होना होगा और साथ-साथ में जो कानून है उसका भी एक्सपर्ट होना होगा।
आने के लिए धर्म है होना होगा साथ साथ में कानून है उसका भी एक्सपर्ट, दोनों ही में के बिना
दोनों ही में एक्सपर्टीज के बिना कानून, धर्म, प्रॉपर स्टडीज के साथ में ही जब आस्था के मामले कोर्ट में पहुँचते हैं तब उनका निर्धारण संभव हो सकता है।
कानून प्रॉपर पहुँचते हैं उनका निर्धारण संभव हो सकता है।
नेक्स्ट आर्टिकल की अब हम बात करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल है it is the people of Pakistan who are suffering.
Pakistan Suffering,
Pakistan के ही लोग परेशान हैं। आर्टिकल में बात कही जा रही है अभी pakistan जो भीषण बाढ़ की चपेट में है, एक तिहाई पूरा pakistan जलमग्न हो चुका है।
कही जा रही है pakistan जो भीषण बाढ़ की चपेट में है, एक तिहाई हो चुका है।
सरकारी आंकड़ों के अनुसार मृत्यु 1400 के पार हो चुकी है।
के अनुसार मृत्यु
हालाँकि ग्राउंड रियलिटी में ये आंकड़े कहीं ज्यादा हो सकते हैं।
में ये आंकड़े कहीं ज्यादा सकते हैं, लगभग तैंतीस लोग
लगभग 33 मिलियन लोग इससे प्रभावित हैं।
प्रभावित हैं।
2 मिलियन एकड़, लगभग 20 लाख एकड़ जो कृषि भूमि है वो इस समय पानी के अंदर जा चुकी है।
दो मिलियन एकड़, बीस लाख एकड़
लगभग 6000 किलोमीटर का जो यातायात लिंक है वो टूट चुका है।
लगभग मीटर का जो यातायात लिंक है वो टूट चुका है।
16 लाख घर बर्बाद हो चुके हैं।
सोलह लाख हो चुके हैं, सात लाख मवेशी हैं वो हो गए हैं।
7.5 लाख जो मवेशी हैं वो कहीं गायब हो गए हैं। और जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की जब बात करते हैं उनके अनुसार लगभग 64 लाख लोगों को सपोर्ट की ज़रूरत है, जिसमें 16 लगभग एक करोड़ साठ लाख जो लोग, एक करोड़ साठ लाख बच्चे हैं
और वर्ल्ड लगभग है जिसमें सोलह लगभग साठ लाख लोग, करोड़ साठ लाख बच्चे हैं
वो बुरी तरीके से प्रभावित हो चुके हैं।
पूरी तरह हो चुके हैं।
34 लाख जिसमें से कि बिल्कुल जो जीवन उनको बचाने के लिए त्वरित रूप से सपोर्ट की आवश्यकता है।
तीस लाख जैसे कि बिल्कुल जीवन बचाने की आवश्यकता है।
यूनिसेफ की बात करें तो अभी जो पानी से संक्रमित होने वाली बीमारियाँ हैं वो लगातार बढ़ रही हैं।
बात करें तो अभी जो बीमारियाँ बढ़ रही हैं, अब सिंध और बलूचिस्तान जहाँ पर लगभग
अब सिंध और बलूचिस्तान जहां पर लगभग साढ़े लगभग सात सौ चौरासी प्रतिशत और पाँच सौ प्रतिशत ज़्यादा बरसात हुई थी वहाँ पर।
सौ प्रतिशत
ऐसे में जो पाकिस्तानी सरकार है वो समय रहते कोई भी कड़े कदम नहीं उठा पाती है।
ऐसे में जो समय रहते कोई भी पाती है।
ऐसे में प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ को जब कतार जब कतर में ये अपने बैठक के लिए, अपने विजिट के लिए पहुँचते हैं, वहाँ पर उनको उस विजिट को शॉर्ट करके इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में जाना पड़ता है, चाइना में हो, इसके अलावा यूएस जाते हैं, यूके जाते हैं, वर्ल्ड बैंक में मदद मांगने जाते हैं और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम में सब जगह से इनको कई जगह से मदद मिलती है।
ऐसे में कतार ये अपने विज़िट लौट करके में हो अलावा जाते हैं जगह से मिलती है।
500 मिलियन वर्ल्ड बैंक से साढ़े तीन सौ मिलियन की बात यूनाइटेड नेशन करता है 110 मिलियन वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के सौजन्य से होता है।
सौ मिलियन से साढ़े मिलियन की बात
ऐसे में जब भारत की बात आती है तो प्रधानमंत्री मोदी जी 29 अगस्त को ट्वीट करते हैं, जहां पर जो pakistan के लोग हैं उनकी स्थिति के प्रति अपनी संवेदना और चिंता भी व्यक्त करते हैं।
प्रधानमंत्री मोदी जी जहाँ पर लोग हैं उनकी करते हैं,
ऐसे में यह भी कयास लगाया जाता है कि भारत द्वारा मदद करनी चाहिए और भारत उसके लिए तैयार है।
भारत द्वारा मदद करनी चाहिए और भारत हालांकि मीडिया में
हालांकि भारतीय मीडिया में कई तरीके की बातें भी होती हैं कि ये मदद कैसे किया जाए जब pakistan की तरफ से अभी तक कोई भी ऐसा ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आता है जहां पर वो हमारे देश से मदद मांगने का प्रयास कर रहा है अथवा कुछ इशारा करता है।
भी होती है कि ये मदद किया जाए जब से अभी ऑफिशियल आता है जहाँ पर देश से करता है।
किंतु जिस दिन प्रधानमंत्री मोदी जी का ट्वीट आता है उसी दिन pakistan के जो वित्त मंत्री हैं मिफ्ता इस्माइल जी, वो भी ट्वीट करते हैं, जहां पर वो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि pakistan फिर से भारत और pakistan के बीच में जो रोड द्वारा कई सारे जो व्यापारिक संबंध होते हैं, विशेष तौर पर जब सब्जियों की, फलों की बात करते हैं, तो उनको फिर से खोलने का विचार कर रहा है।
किंतु उसी दिन मंत्री इस्माइल जहाँ पर फिर से के बीच में जो रोड संबंध करते हैं तो
हालांकि आज तक कोई भी ऑफिशियल डिक्लेरेशन इस बात को लेकर नहीं आया है।
हालांकि आज तक नहीं आया है।
pakistan से डीलिंग की जब बात आती है तो जो भारत पाक संबंध काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स स्थिति में मिलते हैं, काफी उलझे हुए मिलते हैं।
काफी ज्यादा मिलते हैं।
अब जब जम्मू कश्मीर 2019 से जिसका स्टेटस को भारत जब चेंज कर देता है, तब pakistan द्वारा अननेसेसरी उसको लेकर हो हल्ला होता है और जो भारत से अपने व्यापारिक संबंध तत्कालीन प्रधानमंत्री
अब जब कश्मीर उन्नीस कर देता है, होता है और भारत से प्रधानमंत्री
इमरान खान इस बात को कहकर रोक देते हैं कि जब तक भारत जम्मू कश्मीर का जो स्थिति है उसकी पुनर्बहाली नहीं करेगा, pakistan भारत के साथ कोई भी व्यापारिक संबंध शुरू नहीं करेगा।
खान को कहकर तक भारत कश्मीर का है नहीं करेगा।
आर्टिकल में यह भी बात कही जा रही है कि ऐसे कदम से आखिर pakistan किसका नुकसान कर रहा है। अंतोगत्वा pakistan के जो आम नागरिक हैं, परेशानी उनको झेलना पड़ रहा है, क्योंकि भारतीय सामान के बिना pakistan का काम नहीं चल पाएगा।
नागरिक है।
वो सामान भले भारत से pakistan डायरेक्ट नहीं जाएगा तो दूसरे रूट से जाएगा, मिडिल ईस्ट से जाएगा, दुबई से जाएगा और अंतोगत्वा वो और ज़्यादा महंगा होकर pakistan में पहुंचेगा। pakistan की जो मिलिट्री है, जो बेसिकली इस्टेब्लिशमेंट कहलाती है, और pakistan की जो विदेश नीति और इवन ऑल ओवरऑल गवर्नमेंट की ही बात करें तो जो बैकडोर से उसको संचालित करती है, वो बेसिकली भारत से जब भी मदद मांगने की बात होती है तो उसका विरोध करती है। अब ये बहुत ज़्यादा अनफॉर्चुनेट हो जाता है कि किस तरीके से pakistan की जब बात होती है तो भारत कैसे आखिर इन संबंधों को आगे बढ़ाए।
तरीके से pakistan तो भारत आगे बढ़ाए।
अब जब कई प्राइवेट डिस्कशन की बात हो रही है तो नई दिल्ली की बात करते हैं तो बहुत लोग इसके पक्ष में दिखते भी नहीं हैं कि भारत को अपने पड़ोसी pakistan की मदद करनी चाहिए।
अब बात हो रही भी नहीं अपने पड़ोसी
कारण भी उसमें कुछ लोग देते हैं कि 2010 की बात करते हैं, जब भारत ने pakistan को मदद किया था, मानवीय मदद, तब pakistan ने उससे इनकार कर दिया था और बेसिकली ये कहा था कि आप यदि मदद करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट हमको मदद ना करके यूएन को अपनी मदद भेज दीजिए और यूएन द्वारा हमको मदद मिल जाएगी।
मदद किया था, मानवीय मदद तब कर दिया था और मदद न करे जीवन द्वारा मिल जाएगी।
एक तरीके से भारत का ह्यूमिलेशन भी हुआ था, भारत ह्यूमिलेटेड भी महसूस किया था।
भारत हुआ था, भारत किया था।
इसके अलावा कुछ लोगों का यह भी मानना है कि भारत को इंतज़ार करना चाहिए कि pakistan की तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट आए।
इसके अलावा स्टेटमेंट आए।
अब चूंकि ये बात आर्टिकल में कही जा रही है कि क्या pakistan जो भी गलत किया है अथवा pakistan मान लीजिए कि अगर मदद के लिए आगे मदद मांगने में आगे नहीं बढ़ रहा है, कारण कुछ भी हो, तो क्या भारत को मानवीय दृष्टिकोण से इंतज़ार करना चाहिए अथवा समय को और बर्बाद होने का इंतज़ार करना चाहिए ऐसे देश से जब तक वो मांगने की स्थिति में अपना मुंह ना खोल दे, जबकि उसको मदद की आवश्यकता है, ये जग जाहिर हो चुका है।
चूंकि जा रही है कि क्या pakistan मान लीजिए कि अगर के लिए भारत को दृष्टिकोण से होने का करना चाहिए, देश से तक वो स्थिति में ना खोल दे, आवश्यकता है, ये हो चुका है।
क्योंकि अंतोगत्वा आम नागरिक और ज़्यादा परेशान होगा और भारत मदद में जितना डिले करेगा परेशानी उनकी और ज़्यादा बढ़ेगी।
अंतोगत्वा आम नागरिक बढ़ेगी।
कुछ कहावत की भी बात कही गई है जिसमें क्लियोपेट्रा की जो नाक है यदि वो छोटी हो जाती तो पूरी दुनिया का नक्शा आज बदल सकता था।
की गई है जिसमें नाक छोटी हो जाती, नक्शा
ऐसी बातें फ्रेंच फिलोसफर ब्लासाई पास्कल सत्रहवीं शताब्दी में कर चुके हैं।
की बात फिलोसफर
इसको pakistan की वर्तमान कंडीशन और pakistan की जो गवर्नमेंट है वो अपना जो रवैया अपना रही है उससे जोड़कर कहा गया है।
वर्तमान गवर्नमेंट है अपना कहा गया है।
अब दो पॉसिबल सिनारियो हो सकते हैं।
अब
पहली बात कि भारत अगर मदद करने के लिए आगे बढ़ता है तो pakistan गवर्नमेंट इसको रिजेक्ट कर दे, और यदि ऐसा करता है तो वो ऑलरेडी pakistan जो बहुत ज़्यादा परेशान है, वहाँ का आम नागरिक जो परेशान हो रहा है, जहाँ पर आलू की बात करते हैं, जहाँ पर टमाटर लगभग पाँच सौ रुपये पाकिस्तानी रुपए की बात हो रही है, पाँच सौ रुपये किलो है, प्याज चार सौ रुपये किलो पहुंच चुका है।
पहली बात की भारत आगे बढ़ता कर दे। करता है ऑलरेडी है जहाँ पर आलू की बात करते हैं, टमाटर लगभग पाँच सौ पाँच किलो है प्याज चार ऐसे में और ज़्यादा ज़्यादा बढ़ेंगी।
ऐसे में वो और ज़्यादा परेशान होगा, कीमतें और ज़्यादा बढ़ेंगी। अब जो pakistan कई अंतर्राष्ट्रीय फोरम से तो मदद ऑलरेडी स्वीकार कर ही रहा है, इवन और मदद की डिमांड भी कर रहा है, अपनी बातें कर रहा है, चाहे वर्ल्ड बैंक की बात हो, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की बात हो, और आईएमएफ के पास pakistan जा चुका है, US, UK, China, UAE, different different countries के बाद जा चुका है।
अब जो pakistan कई की बात China, UAE, different कंट्रीज़ के जा चुका है।
ऐसे में अब ये भी बात हो रही है कि जो लगभग 30 बिलियन डॉलर का एस्टिमेट लगाया गया है pakistan सरकार द्वारा ही, जो pakistan को आवश्यक है, जो भी राहत और बचाव कार्य है उसके लिए, और उसमें से यदि भारत के साथ pakistan मदद को एक्सेप्ट कर लेता है तो काफ़ी ज़्यादा pakistan को राहत मिल सकता है, क्योंकि सप्लाई साइड में भारत उनको बहुत सारे इसेंशियल मटेरियल को प्रोवाइड करा सकता है, जो pakistan के लिए सस्ता भी होगा और उनके लोगों की ज़रूरत के हिसाब से होगा।
ऐसे में अब बात हो रही है जो लगभग सरकार द्वारा आवश्यक है बचाव कार्य और उसमें से भारत के साथ pakistan कर लेता है सप्लाई साइड में भारत प्रोवाइड करा सस्ता भी होगा और उनके लोगों की
क्योंकि ऑलमोस्ट भारत pakistan की जब जनसंख्या की बात करते हैं तो जो लोग हैं वो एक से ही हैं, सोचने, खाने, पीने, रहने, कल्चरली काफ़ी ज़्यादा जुड़े हुए मिलेंगे।
रहने जुड़े हुए मिलेंगे।
अब ऐसे में भारत को बिल्कुल देर नहीं करना चाहिए।
नहीं करना चाहिए।
इसके अलावा आगे ये भी बात कही है कि जब यूनाइटेड नेशन जनरल, जो यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल हैं, वो बेसिकली एक मीटिंग एक बुलाई जा सकती है जहाँ पर जो डोनर असिस्टेंस जो प्रोग्राम है कि कौन से देश pakistan की मदद के लिए क्या कर रहे हैं, इसकी जब मीटिंग होगी, और ऐसे मीटिंग में यदि भारत की स्थिति काफ़ी ज़्यादा हास्यास्पद हो सकती है, भारत खुद को ऑकवर्ड स्थिति में पालेगा अगर वो इस मीटिंग का भाग नहीं बनेगा।
ये भी बात कही जनरल जनरल मीटिंग जहाँ डोनर असिस्टेंस प्रोग्राम क्या कर रहे हैं, भारत पालेगा अगर नहीं बनेगा।
और बेहतर यही होगा कि मीटिंग की अनाउंसमेंट होती है उससे पहले ही भारत अपनी मदद की अनाउंसमेंट कर दे।
और बेहतर यही होगा कि मीटिंग की अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट कर दे।
और निश्चित तौर पर जब भी मानवीय पहलू है, ये हमारी जो डिप्लोमेसी होती है उसमें भी एक स्मार्ट डिप्लोमेसी के तौर पर भी हम इस बात को आगे बढ़ा सकते हैं।
निश्चित तौर पर मानवीय पहलू है, ये हमारी डिप्लोमेसी होती है, तौर पर आगे बढ़ा सकते हैं।
और इन सब के साथ में पूरे जब दक्षिण एशिया की बात होगी, भारतीय उपमहाद्वीप की जब बात आएगी, तो भारत का कद और ज़्यादा ऊपर हो सकता है।
पूरे जब बात भारत का कद और सकता है, भारत और ज़्यादा पॉलिटिकल
और भारत और ज़्यादा जब जियोपॉलिटिकल की बात होगी, जब जियोपॉलिटिक्स की बात होगी, तो निश्चित तौर पर अपना कद बढ़ा हुआ महसूस करेगा यदि समय रहते भारत द्वारा pakistan की मदद की अनाउंसमेंट कर दी जाती है।
तौर पर अपना की अनाउंसमेंट कर दी जाती है।
दोस्तों, आज के हिंदू के आर्टिकल में इतना ही। अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।